नमस्कार दोस्तों, मैं उमेश आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल में फिर से बहुत बहुत स्वागत करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप जहां भी होंगे बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, आप सभी जानते हैं कि मैं जो है कई बार आपको अपडेट दिया हूं कि बिहार के जो विद्यालय हैं, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि जो भी हाई स्कूल है वहाँ पे जो है परिचारी और जो विद्यालय सहायक हैं उन पदों पे जो है भर्ती यहाँ पे होने वाली है। तो इसमें आप सभी जानते हैं कि मैंने जो है कई सारे वीडियो बनाकर आपको जानकारी दिया है कि इसका जो है बहुत जल्द यहाँ पे फॉर्म फिल होगा। तो अभी जो है इसका फॉर्म यहाँ पे फिल होना स्टार्ट हो गया है। हम बताएंगे किस तरह से किनको फॉर्म फिल करना है और किनको यहाँ पे मौका मिलेगा, उसकी रिगार्डिंग भी हम बात करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि जो भी परिचारी और यहाँ पे जो भी आपका सहायक होंगे उनके पदों पे जो है क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन आए गए हैं और साथ ही साथ यहाँ पे आपको जो है कितना सैलरी दी जाएगी, ठीक है। उसके रिगार्डिंग हम सबसे पहले समझने की कोशिश करते हैं, उसके बाद भर्ती के रिगार्डिंग हम बात करेंगे कि कहाँ भर्ती आई हुई है और किस तरह से आवेदन यहाँ पे लिए जा रहे हैं। सबसे पहले हम विद्यालय सहायक की बात करें तो अगर आप उन पदों पर आवेदन करना चाहते हैं तो आपको जो है कम से कम बारहवीं पास होना अनिवार्य है, क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बोला गया है कि बारहवीं पास यहाँ पे आपका जो है मैंडेटरी है। अगर आप बारहवीं पास हैं तो यहाँ पे विद्यालय जो सहायक हैं उन पदों पे आवेदन कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम परिचारी की बात करें तो परिचारी के लिए बोला गया है कि दसवीं पास यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। जो यहाँ पे विद्यालय सहायक हैं उनको जो है सोलह हज़ार पाँच सौ रुपया प्रति मंथ दिया जाएगा और जो यहाँ पे विद्यालय परिचारी हैं उनको जो है पंद्रह हज़ार दो सौ रुपया प्रति महीना के हिसाब से उनको यहाँ पे सैलरी दी जाएगी। अब यहाँ पे आपको हम बताना चाहेंगे कि आप सभी जानते हैं कि ये जो भर्ती है बहुत पहले निकाली गई थी। तो पहले जो नोटिफिकेशन जारी हुआ था उसमें साफ साफ आप देखेंगे तो यहाँ पे बताया गया था कि विद्यालय सहायक के ग्यारह सौ बहत्तर पदों पर भर्ती ली जाएगी और विद्यालय परिचारी की जो है ग्यारह सौ उनतीस पदों पर भर्ती ली जाएगी। तो ये भर्ती जो है आप सभी जानते हैं कि इसके बाद मैंने एक वीडियो बनाकर आप सभी को जानकारी दिया था कि भर्ती जो है जिला परिषद के माध्यम से यहाँ पे कराई जाएगी। तो इसमें जो पचास परसेंट सीट थे वो जो है अनुकंपा पर रखे गए थे। तो अनुकंपा आप सभी जानते हैं कि जो भी ऑलरेडी यहाँ पे जॉब में होते हैं और इन पीरियड उनका जॉब में डेट हो जाता है, वो मर जाते हैं किसी कारण, मतलब किसी भी कारण से अगर उनका डेट हो जाता है तो उस कंडीशन में क्या होता है कि उनके जो भी आश्रित होते हैं, मीन्स उनके जो भी बाल बच्चे होते हैं उनको जो है अनुकंपा पे जॉब दी जाती है। तो इसमें जो है पचास परसेंट तक जो है अनुकंपा पे यहाँ पे जॉब रखा गया है। जैसे कि मान लीजिए कि ये भर्ती जो है जिलावार होगी, क्योंकि अलग अलग ज़िले में जो विद्यालय है ना उसमें अलग अलग जो है भर्ती होगी। जैसे कि मान लीजिए आपके ज़िले में अगर सौ भर्ती है तो उसमें से पचास भर्ती जो है आपका जो है अनुकंपा पे होगा और पचास भर्ती जो है यहाँ पे नए सिरे से लिए जाएंगे। तो अभी जो अपडेट यहाँ पे निकल के आया हुआ है, देख सकते हैं कि पूर्वी चंपारण जिला से अपडेट निकल के आया हुआ है, क्योंकि आप पूर्वी चंपारण के ऑफिशियल website पे जाएंगे, मोतिहारी वाला website पे, तो आप यहाँ पे देखेंगे कि विद्यालय परिचारी को भर्ती को लेकर जो यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है और आवेदन यहाँ पे मांगे गए हैं। अब इसमें आप इस नोटिफिकेशन को पढ़ेंगे तो यहाँ पे साफ साफ बोला गया है कि जिला परिषद कार्यालय के द्वारा जो भी अनुकंपा पे जॉब लेना चाहते हैं, जैसे कि मान लीजिए अगर आप भी पूर्वी चंपारण ज़िले से आते हैं और आपके घर में कोई ऐसा व्यक्ति था जो कि सरकारी जॉब में था और किसी कारण वो डेथ कर गया, तो उस कंडीशन में अगर आप अनुकंपा पर जॉब लेना चाहते हैं तो आपके लिए जो है बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि यहाँ पे देखेंगे तो साफ साफ जो है नोटिफिकेशन यहाँ पे रिलीज़ करके कह दिया गया है कि इसमें से बाकी जो पद थे, हालांकि इससे पहले भी अनुकंपा पे यहाँ पे पद भरे गए हैं और बाकी कुछ यहाँ पे पोस्ट रह गया था परिचारी और विद्यालय सहायक का, तो उन पद पे जो है भर्ती ले, लेने के लिए जो है आवेदन फॉर्म फिल करवाने के लिए यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन पूर्वी चंपारण जिला से यहाँ पे जारी कर दिया गया है। ये भर्ती जो है और जिले में भी निकाली जा रही होगी, तो उसका जो है अलग अलग जानकारी आपको जो आपका जिला का वेबसाइट होता है वहाँ पर जाकर आप नोटिस का ऑप्शन में देखेंगे तो रिक्रूटमेंट का ऑप्शन होगा, वहाँ पर क्लिक करके आप चेकआउट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे पूर्वी चंपारण का आपको दिखा रहे हैं, तो यहाँ पे पूर्वी चंपारण में जो है इसका अनुकंपा पे भर्ती हो रही है। तो इसमें जो वही लोग फॉर्म को फिल कर पाएंगे जिनके घर में पहले से कोई काम कर रहे थे और इन केस उनका जो है डेथ हो गया है और आस, आप उनके आश्रित हैं, तो आप जो है अनुकंपा पे जो परिचारी है और विद्यालय सहायक है उन पदों पे आवेदन कर सकते हैं। अब इस नोटिफिकेशन में बोला गया है कि जो भी लोग एलिजिबल हैं, मतलब कि आप विद्यालय सहायक के लिए आवेदन करेंगे तो बारहवीं पास और परिचारी के लिए आवेदन करेंगे तो दसवीं पास। साथ ही साथ आप अनुकंपा पे जॉब लेंगे तो आपके घर के जो भी लोग हैं जो कि पहले काम कर रहे थे और किसी कारण डेथ हो गए हैं, उनका भी आपको वगैरह वगैरह डॉक्यूमेंट्स आपको देना होगा। तो आप जो है इन पदों पे आवेदन करेंगे। आवेदन करने के लिए बोला गया है कि पाँच छः दो हज़ार तेईस से लेकर दस छः दो हज़ार तेईस के बीच में जो है आप यहाँ पे आवेदन करेंगे, ठीक है। अपने जो भी शिक्षा विभाग है वहाँ से आप आवेदन कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे बारह छः दो हज़ार तेईस से लेकर सत्रह छः दो हज़ार तेईस के बीच में आपका जो है मेधा सूची वगैरह वगैरह बनाया जाएगा। इसमें किसी प्रकार कोई एग्जाम नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे आपका जो मेरिट बनेगा उसके हिसाब से आपको यहाँ पे जॉब प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो अभी फिलहाल जो है यही जानकारी निकल के आया हुआ है। आप खुद यहाँ पे रीड आउट कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि बिहार में जो है विद्यालय सहायक और विद्यालय परिचारी के पदों पे जो है बहुत पहले से अपडेट आती रहती है और हम हमको जानकारी देते रहते हैं। तो ये भर्ती जो है जिलावार भर्ती हो रहा है। इससे पहले भी मैं आपको जानकारी दिया था कि जिला परिषद के माध्यम से जिलावार जो है भर्ती यहाँ पे हो रहा है। तो इसमें अलग अलग जिले का जो जानकारी आपको खुद से निकालना होगा, जैसे कि यहाँ पे पूर्वी चंपारण से भी निकल के आया हुआ है। तो मैंने आपको ऑलमोस्ट सारा जानकारी बता दिया है। तो आप भी अगर अपने ज़िले में चेक करना चाहते हैं तो अपने ज़िले का जो ऑफिशियल वेबसाइट है, जैसे कि आप अपने ज़िले का नाम लिखेंगे और N I C dot in लिखेंगे तो आपका ज़िला का जो वेबसाइट है यहाँ पे आ जाएगा। जहाँ पे एक नोटिस का सेक्शन होगा वहाँ पे जाकर रिक्रूटमेंट का ऑप्शन में आप चेक कर लेंगे कि जिला परिषद के द्वारा जो है नियोजन के लिए कोई यहाँ पे नोटिफिकेशन आया है कि नहीं आया है। उसमें आप चेकआउट करेंगे, अगर आया होगा तो वहाँ पे अगर अनुकंपा पे होगा तो अनुकंपा वाला फॉर्म फिल करेंगे, नए सिरे से होगा तो नए सिरे वाले फॉर्म को फिल करेंगे। लेकिन नए सिरे का कोई अपडेट नहीं है फिलहाल, यहाँ पे अनुकंपा पर ही भर्ती यहाँ पे लिए जा रहे हैं। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही, और कोई इसका अपडेट आता है तो आपको हम बताने की कोशिश करेंगे। फिलहाल मैंने आपको सारा जानकारी दे दिया है, फिर भी आपके मन में किसी प्रकार का कोई भी सवाल होगा इस वीडियो से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। जहां तक मेरी नॉलेज होगी आपको बताने की कोशिश की जाएगी।